सरकार की प्रधान मंत्री फसल बीमा योजना के दावे हुए पे अर्नार्ड जिले के लगबग 5000 से अधिक किसानों को प्रधान मंत्री फसल बीमा योजना के तहट 2018 खरीब के मौसम में फसल के नुफसान का मुआवजा अभी तक नहीं हुआ प्राप दावों को निप्टान को देरी से किसानों में आफ्रोश 2018 खरीब के मौसम में फसल के नुफसान का सामना करने वाले 5000 से अधिक किसानों को अभी तक करनार जिले में अधान मंत्री फसल बीमा योजना के तहट मुहाफजा प्राप्त करने वाले बकायदारों पर कारवाई करें उनके बैंक को द्वारा लिपिकिय अगतिविद्यों के कारण बीमा कंपनी ने लगबग 4395 किसानों के दावों को खारीच कर दिया है जब भी ये सरकारी करमचारी जितने भी हैं सबके भत्ते बढ़ गए हैं बढ़ गए है ना देखिए हमारा कहना यह है कि जब हर सरकारी करमचारी की बढ़ रही है बढ़ रहा है तो किसान को रहमकी बरसात हो सकती है अगर हमारे मोदी साब चाहे तो किसान को क्यों देंगे और मोदी जी तो यह कह रहे हैं कि मेरे को कहते हैं कि मोदी पुंजी पतियों का अदमी उसना तो छाती ठोक का किया है पुंजी पति तर खड़े ते पांची तर स्टेज बाद छाती मा अतमार का किया के में छाती ठोक के तामें पुंजी पतियों का अदमी हूं तो किसान को कैसे देगा बचारे को बैंकों ने कहा कि कमपनी किसानों को फसल के नुपसान का पैसा चुकाएगी क्योंकि इसके द्वारा फ्रीमियम काटा गया था दूसरी और कमपनी ने कहा कि गलती बैंकों के द्वारा की गई थी इसलिए वे गलती पड़ते और इसके लिए उन्हें भुतान करना चाहिए दावों के निप्तान में देरी से किसानों में आक्रोश पैदा हो रहा है देखिए परदान मंतरी फसल बीमा योजने की बहुत ही मेतोकांक सी योजना सरकार गी यह वर्द 2016 में शुरू ही थी उसको शुरू है अभी चार साल कंप्लिट हो चुके हैं जहां तक आप 2018 की बात कर रहे हैं तो 2018 में हमारे पास मैक्सिमम इसके कैसी जाये थे जो नुक्शान होने के कैसी जम्हें प्राफ दिए थे उसमें से तकरीबन 5,366 ऐसे फार्मर्स हैं जिनकी कंप्लेंट्स अभी तक पैंडिंग है जो के पैंडी की सीजन के दान के सीजन की पैंडिंग है इसमें से 4,800 बहतर जो हैं वो बैंक लेवल पे पैंडिंग है या बैंक ने जो उनके पॉर्टल पे इंट्रिया नहीं की है किया बैंक ने उनके नाम में कोई गलती गर दी है, गाओं के नाम की गलती गर दी है, किसान के नाम की गलती गर दी है और बहुत सारी बैंकिंग ने ऐसा भी किया है कि जो भारसरकार का पोर्टल है उस पोर्टल पर जो इस भी किसान के पैसे बैंक काटता है वो बीमा कंपनी को उसका वीरोन बेजने के साथ साथ भार सरकार के पोर्टल पर भी इंदराज करना बैंक की जिम्मेदारी बनती थी इस तरह से बैंक ने तकरीबन 4800 केस ऐसे हैं जिनकी गवर्नमेंट ओप इंडिया के पोर्टल पेंटरी नहीं की और इस परकार बीमा कंपनी दोवारा उन किसानों को भीमित नहीं माना गया ऐसी गरिवेंशी हमारे पास काफी गरिवेंशी आई हमने सभी गरिवेंशी को डिस्टिक लेवल मोनिटरिंग कमेटी में जिसके अध्यक्स माननी उपाईप्त महब्यों है दूसरे भी उसके सदेश्यगण है मैं खुद ऊसका मेंबर सदेश्य हूँ हम उसके अंदर उसका विस्तार से चर्चा हुई L.D.M. बैंक को भी बुलाया सभी बैंक कर्मचारी दूशे अधिकारी को भी बुलाया उसमें एक फैसला हुआ कि जिनके बैंक की अगर जो गलती के कारण किसानों को मौाउजा नहीं मिल पा रहा है तो उसका मौाउजा बैंक ही अब किसान को देगा जब इस सतर पर बात हुई है जब बैंक को ने किसानों को मौाउजा नहीं दिया इसके बाद हमने इस केस को स्केट लेवल की जो SLBC मीटिंग होती है SLBC में भी लेखर के गए वहाँ भी ये फैसला हुआ है कि ये जो पैसा रुका हुआ है ये बैंक ने समय पर सूचना नहीं बेजने के कारण या आउसे कूचना नहीं बेजने कारण बैंक की गलती कारण किसानों का रुका है तो स्टेट लेवल पर भी ये फैसला हुआ है कि बैंक ही संबंध्य किसानों की पेमिंट करेगा इसके उपरांत भी अभी तक दो साल तकरीबन बीच जाने के बाद भी बैंक्स ने किसी भी किसान की पेमिंट अभी नहीं की है इसके संदरब में हमारे जो माननी अडिसिल चीफ सेक्रेटरी है उन्होंने ये पूरा मामला जो इसके चीफ एक्जिक्यूटी ओफिसर भार सरकार है उनके संग्यान में लाया गया है और जो बैंकों की एक संचालन समीती है रिजरो बैंकों इंडिया है उनको भी इस बारे पतर लिखा गया है कि आप सभी बैंक को जिन जिन बैंक में ये किसानों का भीमा हुआ था उन सभी बैंकों को आदेश दें कि उनकी तुरूंत जो उनकी बरपाई है वो बैंक से मादम से बरपाई करवाई जाएं